हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? तो आज हम पढ़ेंगे company law के अंदर वन पर्सन कंपनी क्या होता है, पूरी डिटेल में जानेंगे हम। तो सबसे पहले वन पर्सन कंपनी, आपने कंपनी देखा प्राइवेट लिमिटेड, लिमिटेड कंपनी, तो इसी तरीके से जब न्यू company law आया था यानी कंपनी एक्ट, जब कंपनी एक्ट हमारा क्या आया था सर 2013, तो 2013 company act new company act था। जब ये बन रहा था तो इस जब कंपनी एक्ट आया तो वहां पे एक और न्यू कंपनी को बना के दिया गया। बेसिकली दो कंपनी, दो से बहुत सारे ऐसे नए नए कंपनी फॉर्म हुए। पहले तो नॉर्मली यही था कि भैया प्राइवेट लिमिटेड कंपनी या लिमिटेड कंपनी, इसके अलावा तो कुछ है ही नहीं नॉर्मली। एक आ, हमारा सेक्शन 25 में हुआ करता था, आज देखेंगे हम नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन या लाइसेंसिंग कंपनी, ठीक है। लेकिन 2013 के अंदर बहुत सारी बदलाव आए, तो उसके अंदर वन पर्सन कंपनी आया। ये कम, बनाया क्यों गया वन पर्सन कंपनी? क्योंकि बहुत सारे लोगों को ना अपना शेयर्स होल्डर पैटर्न जो होता है ना, जैसे आप एक बिजनेस कर रहे हो इंडिविजुअली, तो आप अपने कंपनी बनाना चाह रहे थे। जैसे मान लेते हैं mister Ram, for suppose example ले रहा हूं, मिस्टर राम जो है ये बहुत अच्छा बिजनेस चल रहा है, बहुत लार्ज स्केल पे काम कर रहा है ये। अब ये क्या चाहता है, और ये अकेला करता है, ये इंडिविजुअल है, इंडिविजुअल है, ये अकेला करता है। और ये क्या चाहता है कि मैं अपनी कंपनी को भी ना अपना रजिस्टर्ड करा दूं। तो भैया जब इंडिविजुअल था तो ये सोल प्रोप्राइटरशिप कर सकता था और इतने सारे रजिस्ट्रेशन नहीं करा सकता था जितना कि होना चाहिए। नॉर्मली अपने ट्रेडमार्क रजिस्टर करा लो, सोल प्रोप्राइटरशिप में रजिस्टर करा लो, टैक्स वैक्स भरो, बस यही था, चाहे आपकी कितने भी बड़ी। और अगर आप बहुत अच्छे से काम करना चाहते हो, अपनी कंपनी को और एक्सपेंशन करना चाहते हो, तो आपको प्राइवेट लिमिटेड बनाना पड़ेगा। और प्राइवेट लिमिटेड के लिए आपके शेयर होल्डर आ जाएंगे, आपका एक और हिस्सेदार आ जाएगा, क्योंकि प्राइवेट लिमिटेड बनाने के लिए मिनिमम दो व्यक्ति की रिक्वायरमेंट थी। तो उस टाइम ऐसे पर्सन जिनका बिजनेस बहुत अच्छा था वो ज्यादा एक्सपेंड नहीं कर पा रहे थे। तो फिर लॉ के अंदर अमेंडमेंट आया। अमेंडमेंट क्या होता है सर? लॉ के अंदर बदलाव आया। और हमारे हिंदुस्तान के कानून कंपनी एक्ट 2013 के अंदर बोला गया कि आज के बाद हम अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जो अपना बिजनेस कर रहा है तो एक व्यक्ति भी अपना कंपनी बना सकता है और अपनी सारी चीजों को एक्सपेंड कर सकता है। तो वही हमारा है क्या, वन पर्सन कंपनी, नाम आ गया वन पर्सन कंपनी। इसको शॉर्ट फॉर्म में ना ओपीसी भी कहा जाता है। तो सर हम इसमें क्या डिस्कस करेंगे, वन पर्सन कंपनी क्यों बनाया गया? अभी जैसे मैंने बताया आपको कि हमें अपने बिजनेस को एक्सपेंड करना था और एक ही व्यक्ति इंडिविजुअल ही बिजनेस करेगा। दूसरा, इसके क्या रूल है, इसके क्या रूल हैं, रूल क्या-क्या होने चाहिए? वन पर्सन कंपनी में आपके डायरेक्टर होने चाहिए, और फिर क्या होना चाहिए, साइन कौन करेगा, और बाकी सारी चीजें हम रूल भी देखेंगे इसके अंदर। इसके बाद क्या वन पर्सन कंपनी अगर होता है और बाद में प्राइवेट लिमिटेड बदल सकता है, कन्वर्जन हो सकता है या पब्लिक में, वो भी देखेंगे। क्या private company one percent company में कन्वर्जन हो सकता है, वो भी देखेंगे। क्या हमारा यहाँ पे आ, क्या क्या बेनिफिट्स मिल जाता है, क्या क्या मतलब कि देखो प्राइवेट कंपनी तो एक बड़ी कंपनी है, वन परसेंट छोटी है, तो ऑब्वियस है कि वन परसेंट कंपनी के अंदर सरकार ने कम रूल एंड रेगुलेशन रखे होंगे, तो क्या ऐसी चीज है जो इसको बेनिफिट मिलेगी अदर कंपनी के मुकाबले। तो हम इसके अंदर क्या क्या देखने वाले हैं, रूल देखने वाले हैं, और क्या देखेंगे, कन्वर्जन देखेंगे, कन्वर्ट कैसे हो जाता है। उसके बाद क्या देखेंगे सर, हम एग्जेम्पशन देखेंगे। तो तीन चीजों पे बड़ा ही क्वेश्चन पूछा जाता है इसमें वन पर्सन कंपनी पे। तो रूल, कन्वर्जन और आपके क्या-क्या बेनिफिट मतलब छूट मिलता है, ठीक है ना। तो ये था हमारा वन पर्सन कंपनी। चलिए आइए देखते हैं क्या-क्या हमारे इसके अंदर है बेनिफिट, क्या-क्या रूल है। तो सबसे पहले देखिए क्या कहता है, आप ध्यान से देखिएगा। देखिए क्या कहता है, वन पर्सन कंपनी यानी ओपीसी। ओपीसी में क्या कहा गया, चलिए कहता है द कंपनी एक्ट 2013 इंट्रोड्यूस। मैंने कहा था ना ये कंपनी एक्ट 2013 के अंदर इंट्रोड्यूस होके आया था ये वन पर्सन कंपनी। इसकी थिकनेस बढ़ा लेते हैं थोड़ा, ठीक है, of one person company. Okay sir, ये समझ में आ गया। आगे कहता है this is made possible to company with only one member. पहले ना दो मेंबर हुआ करते थे, लेकिन जब से वन पर्सन कंपनी आए सिर्फ वन मेंबर के लिए बनाया गया, यानी अकेला व्यक्ति ही बिजनेस कर पाए और वो अपने नाम के आगे प्राइवेट लिमिटेड या प्राइवेट लिमिटेड वर्ड का इस्तेमाल कर पाए, और एक रजिस्टर रिकॉग्नाइज जिसे कि इंटरनेट पे या कहीं भी बोल सके भाई हम भी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है। OPC provide benefit both form, आप जो सोल प्रोप्राइटर करते हैं उसके तो सारे बेनिफिट्स मिलेंगे और साथ के साथ आपका स्टेटस कंपनी वाला भी माना जाएगा विद द फॉर्मेशन जब बन जाएगा। सर इसके अंदर आपके क्या-क्या रूल्स हैं, सर इसके अंदर क्या-क्या रूल्स हैं, एक सेकेंड। तो हाँ जी, तो हमने देखा वन पर्सन कंपनी क्या था। अब हम क्या देखने वाले हैं कि वन पर्सन कंपनी के अंदर क्या-क्या रूल है। रूल जैसे मैं बोलूं तो इंडियन सिटीजन ही वन पर्सन कंपनी बन सकता है, और अगर कोई फॉरेनर चाहता है ना कि वन पर्सन कंपनी इंडिया में आके बना ले तो ऐसा नहीं हो सकता। दूसरा, आप एक से ज़्यादा वन पर्सन कंपनी के अंदर नॉमिनी भी नहीं हो सकते और एक से ज़्यादा वन पर्सन कंपनी भी नहीं बना सकते। तीसरा, आप लाइसेंसिंग कंपनी में कन्वर्ट भी नहीं हो सकते। लाइसेंस कंपनी क्या होता है अभी हम थोड़ी देर बाद देखेंगे, तो फटाफट से हम देख लेते हैं ओवरव्यू। और ये सारे के सारे नोट्स ना आपको अवेलेबल हो जाएगा कंटेंट में।
और उसके अकॉर्डिंगली हम चलेंगे। तो कहता है कि नेचुरल, और इसके अंदर क्या होगा सर, ये नेचुरल पर्सन ही बनेगा और इंडियन सिटीजन ही बनेगा। मैं मार्क करता जा रहा हूँ जो जो चीज़ें मेन चीज़ें हैं। इसके साथ sir no person shall eligible more than one company, एक कंपनी के लिए एलिजिबल नहीं है और नॉमिनी भी नहीं बन सकता, ठीक है ना। नॉमिनी बनाना जरूरी होता है हमारा, क्योंकि विदाउट नॉमिनी शेयर्स कैसे ट्रांसफर होगा। माइनर इसके अंदर नहीं बन सकता। वैसे तो हालाँकि माइनर किसी में भी नहीं बन सकता, जब हम शेयर कैपिटल वाला चैप्टर पढ़ेंगे ना तो वहां पे केसेस देखेंगे, तो माइनर तो किसी पार्टनरशिप में भी नहीं बनाया जा सकता, कुछ एक्सेप्शन केस में बन जाता है, ठीक है। Minor shall become, no minor shall become nominee one person company hold share with the beneficial interest, ठीक है। Can not incorporated और कन्वर्ट, हमारा जब इनकॉर्पोरेट हो गया तो उसे हम सेक्शन 8 वाली कंपनी के अंदर कन्वर्ट नहीं कर सकते। सर सेक्शन 8 वाली कंपनी कौन सी होती है? कुछ ऐसी कंपनी होती है जिसे एनजीओ बोलते हो ना, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन। तो हम अपने आप को रजिस्ट्रेशन कराते हैं कि भाई हम लोगों के भलाई करेंगे, और जब लोगों की भलाई करेंगे उसमें अपने आप को रजिस्ट्रेशन करा लेते हैं तो उसको बोलते हैं सेक्शन 8 वाली कंपनी। आगे अभी देखेंगे हम। तो ऐसी कंपनी जो कि लोगों की भलाई के लिए होता है, उस कंपनी के अंदर आप कन्वर्ट नहीं कर सकते। आपने ओपीसी बनाया और बिजनेस कर रहे हो और बाद में बोलो कि हम लोगों की भलाई करने वाली कंपनी बनेंगे, तो नहीं, क्योंकि उनको ना बहुत सारे बेनिफिट्स मिल जाते हैं, टैक्स में छूट मिल जाता है, नेम में रिलैक्सेशन, हम अभी आगे देख लेंगे। तो सर ये कन्वर्ट नहीं होता सेक्शन 8 में। Such company non banking financial institution, यानी बैंक वगैरह है तो बहुत बड़ी कंपनी होती है, तो वो ओपीसी नहीं बनाया जा सकता। बैंक वगैरह के लिए तो आपको प्राइवेट लिमिटेड बनाइए या फिर लिमिटेड बनाइए, यही दो ऑप्शन अवेलेबल है, ठीक है। इसके साथ आगे क्या कहता है सर, कन्वर्जन की बात करते हैं। तो इसके कुछ रूल्स थे, रूल्स आपको क्लियर हुआ? फटाफट से एक बार मेरे साथ बोलिए, रूल के अंदर क्या है सर? इंडियन सिटीजन होना जरूरी है, माइनर नहीं बन सकता, एक से ज्यादा कंपनी में नहीं बन सकते, सेक्शन 8 कंपनी में कन्वर्जन नहीं हो सकता, सेक्शन 8 वाली कंपनी के अंदर कन्वर्जन नहीं हो सकता और बैंकिंग कंपनी में नहीं बन सकता। फिर से बोलिए एक बार, आपका इंडियन सिटीजन होना जरूरी है, माइनर नहीं बन सकता, एक से ज्यादा कंपनी में नहीं बन सकता, बैंकिंग कंपनी के अंदर नहीं हो सकता और सेक्शन 8 में कन्वर्जन नहीं हो सकता। कुछ रूल हैं जो आपको ध्यान रखने हैं बनाने के लिए, ठीक है। चलिए अगले पॉइंट पे आ जाते हैं, कन्वर्जन कर लेते हैं। चलो sir, conversion one person company into public company या प्राइवेट कंपनी, यानी आपने अभी छोटी कंपनी बनाया था और आप चाहते हो कि अब हम बड़ी कंपनी बना रहे हैं, तो कन्वर्ट करने के लिए क्या करने पड़ेंगे? सारे रूल एंड रेगुलेशन फॉलो करने होंगे। रूल एंड रेगुलेशन क्या, आपको मेंबर बढ़ाना पड़ेगा। अगर आप वन पर्सन कंपनी हो तो आपके मेंबर कितने होंगे? एक। अब चाहते क्या हो, आपका कौन सा कंपनी बन जाइए? प्राइवेट, तो कितने मेंबर करने पड़ेंगे? मिनिमम दो। चाहते हो पब्लिक तो मिनिमम कितने पड़ने पड़ेंगे? सात। तो मेंबर बढ़ाना पड़ेगा आपको। Association of article, memorandum of association, ये सारा क्या करना पड़ेगा? ये ऑल्टर करना पड़ेगा, यानी बदलना पड़ेगा, उसमें चेंज करना पड़ेगा। अपने नाम के आगे अगर लिमिटेड में गए तो लिमिटेड लगाना पड़ेगा या प्राइवेट लिमिटेड चलता रहेगा। आपका कैपिटल इंक्रीज करना पड़ेगा। तो बहुत सारी चीजें हैं।
उसके हिसाब से देख लीजिए फटाफट से, बस मार्क कर रखा है, बहुत आसान है। कहता है one person company shall alter memorandum. Alter memorandum का मतलब क्या होता है? हर कंपनी का अपना क्या काम करेगा नहीं करेगा वो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में लिखा होता है। यानी हर कंपनी के अपने नियम कानून article of association of memorandum of association में होता है। तो वन पर्सन कंपनी जब बना होगा तो वन पर्सन कंपनी के हिसाब से वो काम कर रहा होगा, लेकिन अब जब बनेगा ये प्राइवेट तो प्राइवेट के हिसाब से तो उसको उसके नियम कानून भी चेंज करने पड़ेंगे। Resolution give effect the conversion into make necessary change, मतलब कि उसमें बदलना है बस। रेजोल्यूशन क्या वन पर्सन क्या चेंज करेगा? वन पर्सन कंपनी में कन्वर्ट, वो कन्वर्ट हो सकता है, प्राइवेट में भी हो सकता है और पब्लिक में हो सकता है, और लेकिन सेक्शन 8 वाली कंपनी के अंदर नहीं हो सकता, जो कि हमने पीछे रूल देखा था। कहता है the company shall file application, जैसे ही कन्वर्ट होगा ना तो आईएनसी, सर आईएनसी क्या है? ये फॉर्म नंबर होता है आईएनसी, इनकॉर्पोरेशन फॉर्म नंबर 6 में कन्वर्जन प्राइवेट या पब्लिक को है, other than section 8, section 8 वाला तो बनेगा ही नहीं। उसको क्या करना है, एक along with the prescribe fee, जो भी फी लगता होगा रजिस्ट्रेशन ऑफिस में 2014 में अटैच डॉक्यूमेंट करके, और ये डॉक्यूमेंट देने पड़ेंगे, alter MOA, copy of resolution, the list of आपका प्रपोज्ड मेंबर, जो मेंबर होंगे, डायरेक्टर कितने होंगे, लिस्ट ऑफ क्रेडिटर या और at least audited balance sheet आपको दोनों जमा करना होगा। यानी सर सिंपल सी बात है, कन्वर्जन करने के लिए क्या-क्या करना पड़ेगा ध्यान रखिए, क्या करना पड़ेगा। अगर आप ओपीसी से कन्वर्ट करना चाहते हो पीवीटी में, तो नंबर 1 सबसे पहले अपना एमओए एंड एओए को ऑल्टर करो। सर ऑल्टर का मतलब बदल दो, चेंज कर दो, ठीक है। जैसे आपका ये होगा आपको फॉर्म भरना होगा आई एन सी सिक्स और एक फीस के साथ प्लस आपको फी और आपको जमा करवा देना होगा R O C registered of company को। और जब आप फॉर्म भरोगे तो क्या-क्या डॉक्यूमेंट यहाँ पे चेंज करना है, आपको एम ओ ए चेंज करना है, आपको ए ओ ए भी चेंज वाला जमा करवाना है फॉर्म में। नंबर 3 आपको मेंबर के लिस्ट देना है, कौन-कौन मेंबर होंगे, चेंज हो गया ना। नंबर 4 और क्या दोगे सर, और आपको क्रेडिटर का लिस्ट देना है। और क्या करना है सर, नंबर पाँच, नंबर पाँच में क्या था हमारा, नंबर 5 में हम ऑडिटेड बैलेंस शीट भी दे देंगे जाके, ठीक है। तो ये था हमारा ओपीसी से प्राइवेट कंपनी। तो फटाफट से मेरे साथ बोलना, ओपीसी से प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में क्या है, रेजोल्यूशन पास कर दो, रेजोल्यूशन किस चीज का पास कर दो, और, अ, एमओए एओए ऑल्टर करना है आपको। इसके बाद आईएनसी 6 के साथ जो आपने ऑल्टर किए हैं सारे डॉक्यूमेंट करके जमा करवा दो, आपकी कंपनी कन्वर्ट हो जाएगा सब्जेक्ट टू अप्रूवल, अप्रूवल के अकॉर्डिंगली, ठीक है ना।
चलिए सर, अब कन्वर्जन प्राइवेट कंपनी, एक प्राइवेट कंपनी जो कि वन पर्सन से तो बड़ी कंपनी है और वो ओपीसी बनना चाहता है, यानी बड़ी कंपनी है एक और वो छोटा बनना चाहता है, बोलता है यार फंस गए बेफालतू में। तो ऐसे सिचुएशन में क्या करना होगा, ऐसे सिचुएशन में आपको कुछ फॉलो करना होगा, क्योंकि जब आप होगे क्या, जब आप होगे प्राइवेट लिमिटेड, प्राइवेट लिमिटेड तो आपके दो मेंबर होंगे, लेकिन आप कन्वर्ट होगे किसमें, ओपीसी में, तो आपको कितने मेंबर करने पड़ेंगे, एक मेंबर करना पड़ेगा, ठीक है। साथ के साथ आपको कैपिटल भी आपका देखना पड़ेगा कि कितना होना चाहिए। तो क्या कहता है देखिए, आप private company other than company registered under section 8, तो पहले तो सेक्शन 8 वाली कंपनी हर जगह डालना ही है क्योंकि वो तो हो ही नहीं सकता। हैविंग पेड अप कैपिटल, जिसका पेड अप कैपिटल कितना होना चाहिए, 50 लाख और उससे कम होगा, टर्नओवर कितना होना चाहिए, 2 करोड़ या उससे कम, किसका, पिछले 3 फाइनेंशियल ईयर का, और लेस में भी कन्वर्ट इटसेल्फ 1% कंपनी, यानी अगर आपकी पब्लिक कंपनी है, आपका पेड अप कैपिटल 50 लाख से कम है और पिछले 3 सालों में आपने 2 करोड़ से कम की सेल करी है, तभी आप 1% कंपनी में कन्वर्ट हो सकते हो, नहीं तो आपको बड़ी कंपनी ही माना जाएगा। By passing special resolution pass करना पड़ेगा इन जनरल मीटिंग में, जनरल मीटिंग बुलाओगे और उसमें क्या करोगे, एक स्पेशल रेजोल्यूशन पास कर दोगे। मैंने बताया था रेजोल्यूशन क्या होता है, डिस्कशन, मतलब 75% लोगों से कंसर्न लेना है, ठीक है। इसके बाद आप एक स्पेशल रेजोल्यूशन पास करके आपका बन जाएगा सीधा, और ये सारे डॉक्यूमेंट डिपॉजिट कर देना है। क्या डिपॉजिट कर दोगे सर, आप जो भी ऑल्टर करोगे ना, ऑल्टर एमओए या फिर एओए, जो भी आपने ऑल्टर किया है, ये सारा, ये सारा जमा कर दोगे किसको सर, आरओसी के प्रिस्क्राइब फॉर्म और प्रिस्क्राइब टाइम के साथ, ठीक है। तो अब देखिए दोनों अलग-अलग बातें थे, आप छोटी कंपनी से बड़ी में जाना चाहते हैं उसको भी कन्वर्जन, और बड़ी से छोटी में आना चाहते हैं, दोनों। सर अगर आप ओपीसी बनाते हो तो आपको क्या-क्या एग्जेम्पशन मिल जाता है, ठीक है, देख लेते हैं क्या-क्या बेनिफिट्स मिल जाता है एग्जेम्पशन 1% कंपनी में। सबसे पहले एक डायरेक्टर हो सकता है, कितने director, in case OPC subject to maximum 15 director. Sir अब ये 15 डायरेक्टर वाला क्या फंडा है, मैं थोड़ा सा समझा दूं। अगर मैं डायरेक्टर की बात करूं ना, तो दो चीजें याद रखना, एक मिनिमम और एक मैक्सिमम। तीन तरीके का कंपनी है, एक ओपीसी है, एक पीवीटी है, एक लिमिटेड है। यहाँ पे मिनिमम 1, 2 और 3 डायरेक्टर, ऐसे याद रख लेना। अगर ओपीसी तो कम से कम एक डायरेक्टर होना चाहिए, प्राइवेट में कम से कम 2, लिमिटेड में कम से कम 3, और मैक्सिमम सभी में 15 बोला गया है। ये डायरेक्टर बढ़ भी सकता है इन केस हमें अप्रूवल मिल जाए board of director, board of resolution में सारी चीजें करने के बाद। तो अब देखिए अगर यहाँ पे एक डायरेक्टर है ओपीसी के अंदर, तो क्या आपको बोर्ड मीटिंग करनी पड़ेगी डायरेक्टर की? जरूरत ही नहीं, आप अकेले हो कैसे मीटिंग कर सकते हो। तो ये सब बेनिफिट आपको मिल जाता है। तो यहाँ पे बोलता है मैक्सिमम 15 हो सकता है। सोल मेंबर अगर होगा, individual deem to be first director, वही डायरेक्टर बन जाता है, यानी जो कंपनी का शेयर होल्डर होता है, एक ही शेयर होल्डर होता है, वही डायरेक्टर माना जाएगा।
Not required to rotation, यहाँ पे रिटायर वगैरह जो होता है ना, द डायरेक्टर को जरूरत ही नहीं, क्योंकि एक ही डायरेक्टर होता है जनरली, तो उसको क्या हम रिटायर बदलेंगे, नहीं बदला जा सकता। रोटेशन का मतलब क्या होता है, आप डायरेक्टर वाले चैप्टर में पढ़ेंगे कि हर डायरेक्टर को ना समय समय पे बदल दिया जाता है, कुछ समय के बाद उसको चेंज करना जरूरी होता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि कंपनी में फ्रॉड वगैरह ना कर दे वो। तो सेम जैसे कि सरकारी नौकरी करोगे ना तो एक जगह पे आपको पोस्टिंग नहीं दी सकती, बदल देते हैं ताकि आप वहाँ के लोगों से ज़्यादा घुल मिल ना जाओ, आप वहाँ पे रिश्वत ज़्यादा ना ले पाओ, इसलिए सिर्फ। तो सेम यहाँ रोटेशन, अब भैया डायरेक्टर ही एक होगा तो उसको रोटेशन नहीं करने का यहाँ परमिशन है, मतलब नहीं, अगर ज़्यादा डायरेक्टर है तो कर सकते हैं। There is only one director, no आपका यहाँ पे बोर्ड मीटिंग करने का कोई जरूरत नहीं है। नोड कंपल्सन मतलब कि आपको कंपल्सन ही नहीं है कि आप बोर्ड मीटिंग करो, एक ये बेनिफिट मिल गया आपको। Director at least board meeting करना पड़ेगा आपको नब्बे दिन के अंदर, आपको कितना करना पड़ेगा, दो ही मीटिंग करनी पड़ेगी साल में, बाकी सब में चार मीटिंग करनी पड़ती है साल के अंदर, कंपलसरी होता है, कानून कहता है चार मीटिंग करनी है। लेकिन अगर ओपीसी है तो बोलता है दो ही मीटिंग कर लो। अगर डायरेक्टर ज्यादा है तो, जैसे कि मैक्सिमम पंद्रह हो सकते थे, तो डायरेक्टर ज्यादा है तो कितने कर लोगे, दो मीटिंग। नब्बे दिन से वैसे करना, नब्बे दिन, जैसे नब्बे दिन से कम में नहीं, ऐसे नहीं कि आज मीटिंग कर लिया कल मीटिंग कर लिया हो गया साल में दो मीटिंग, नहीं, पहली मीटिंग करोगे उसके बाद फिर नब्बे दिन के बाद मीटिंग आपको बिठाना है, ठीक है। आपको ईजीएम वगैरह यानी आपको मीटिंग वगैरह, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मीटिंग वगैरह, इसके लिए आपको कोई नोटिस नहीं देना, क्योंकि वो ओपीसी के ऊपर ये एप्लीकेबल ही नहीं होता, ओपीसी के ऊपर ये एप्लीकेबल नहीं होता। Conversion general meeting not applicable, ठीक है, जनरल मीटिंग नहीं होता। There is no need to prepare, सबसे मेन चीज कैश फ्लो स्टेटमेंट इनको बनाने की जरूरत ही नहीं है। और कुछ बैलेंस शीट के अंदर भी साइन वगैरह करने की एग्जम्पशन है, तो आपको नोट्स मिलेगा, नोट्स के अंदर सारी चीजें पढ़ सकते हो। तो फटाफट चलिए मेरे साथ बोलिए क्या क्या एग्जम्पशन मिलेगा। सबसे पहले आप एक डायरेक्टर हो सकता है और मैक्सिमम पंद्रह डायरेक्टर, वही कहानी है। एक डायरेक्टर होगा तो डायरेक्टर के रोटेशन भी नहीं होगा, एक डायरेक्टर है तो डायरेक्टर की मीटिंग भी करने की जरूरत नहीं है। अगर एक से ज्यादा डायरेक्टर है तो आप मीटिंग सिर्फ दो ही करना साल के अंदर, नब्बे दिन के बाद बात करना, कैश फ्लो स्टेटमेंट आपको बनाना नहीं है। तो ये क्या था हमारा वन पर्सन कंपनी अगर आप करते हो तो आपको प्रिविलेजेस भी बोल देते हैं इसको, आपको बेनिफिट, एग्जम्पशन और प्रिविलेजेस ये दी जाती है। तो यहाँ पे हमारा सर खत्म हो जाता है total one person company. Hopefully आपको समझ में आएगा, कोई भी पॉइंट आता है आपको अच्छे से लिखना है, और टेन ईयर भी आप ले सकते हो, टेन ईयर से में से भी पढ़ो और इसके साथ भी पढ़ सकते हो आप।